24 में फाइनल सिलेक्शन की गारंटी लेकर मैं आया हूं। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में 80 नंबर है। मैं चाहता हूं कि दुनिया में जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, और तुम्हारा ऐसा वक्त बदले, ऐसा वक्त बदले कि नीम के पेड़ में भी आम आने लगे। तो दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है और आपकी ये बात मैं सिद्ध करूंगा, क्योंकि रोज सोमवार से लेकर शनिवार मैं शाम छह बजे रीजनिंग और रात आठ बजे हिंदी, यानी अस्सी नंबर मेरे हाथ में, चालीस नंबर रीजनिंग, चालीस नंबर हिंदी। लेकिन फिर आपकी बात आती है कि सर हमें टॉपिक वाइज पढ़ना है, प्रीवियस ईयर पेपर आप सोमवार से शनिवार पढ़ाएंगे तो हम टॉपिक कब पढ़ेंगे? तो टॉपिक हर रविवार, हर संडे शाम को छह बजे रीजनिंग टॉपिक वाइज, रात आठ बजे सामान्य हिंदी टॉपिक वाइज, यानी हर संडे टॉपिक और मंडे से सैटरडे प्रीवियस ईयर पेपर की तबाही तैयारी कराने मैं आ रहा हूं। तो जुड़िएगा जरूर ssc adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर शाम छह बजे रीजनिंग के लिए, रात आठ बजे हिंदी के लिए। इंतजार रहेगा आपका। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। और शुरुआत करते हैं आज के SSC GD 2024 के ये जो एग्जाम की हम लोग तैयारियों में लगे हुए हैं। तो चलिए अब शुरुआत कर दिया जाए आज के सेशन का, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सेशन में भी हम लोग खेलेंगे लगातार धुआंधार और शानदार। भैया वो पेन दे देना हमें, ठीक है, चलो ये मिल गया। हाँ, अरे भाई गिर मत, भाई गिर मत। तो शुरुआत करेंगे आज के सेशन का। तो शुरू किया जाए कि किस तरीके से क्या रहेगा आज का हम लोग का सेशन, और उस सेशन में किस तरीके से हम लोग कुछ नया कर पाएंगे, कुछ खास कर पाएंगे। सबसे पहले आपको बता दूं कि देखो भैया, एक चीज समझ लेना, तिरंगा आए तो सबसे पहले सैल्यूट कर लेना, और उससे अच्छा तो और कुछ है ही नहीं। अब हम लोग जैसा कि पूरे ऊर्जा के साथ लगेंगे 25 क्वेश्चन और 100 इंफॉर्मेशन पे। तो पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। लास्ट के 25 क्वेश्चन रैपिड फायर के अंदाज में भी खेले जाएंगे, लेकिन शुरुआत के 25 क्वेश्चन में उस टॉपिक से कितना क्वेश्चन पूछ सकता है इस पे बात किया जाएगा। रेडियो सब लोग तो एक बार बोलो जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय भीम। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ताजे पानी की सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर कहां स्थित है? झील के संदर्भ में एक बार तो इसी से प्रश्न आ गया कि भैया खाली इतना बता दो कि यह किन दो देशों के बीच में पड़ती है। लेक सुपीरियर किन दो देशों के बीच में पड़ती है। एक बार इसका क्षेत्रफल पूछ दिया था कि लेक सुपीरियर का क्षेत्रफल बता दो। अब देखो दोनों क्वेश्चन अपने आप में टफ थे लेक सुपीरियर का। उसके अलावा झील से रिलेटेड जीडी का बड़ा फेमस क्वेश्चन, हजार झीलों की भूमि किसे कहा जाता है, एक बार यह क्वेश्चन आया था। भूमि, भारत की सबसे मीठे या ताजा पानी की झील कौन सी है?
भारत की सबसे ज्यादा खारा पानी की झील कौन सी है? ये कुल चार पांच, जैसे ईरी झील, सू झील, ये सब जो है वो सब यूएसए में पड़ती हैं। सर देखिए सुपीरियर पड़ती है संयुक्त राज्य अमेरिका में। सुपीरियर कहां पड़ती है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। किन दो के बीच में पड़ती है सर? यूएसए और कनाडा। यूएसए और कनाडा के बीच में पड़ती है सुपीरियर झील। क्षेत्रफल की बात कर दे सर तो आठ eight two one zero zero kilometre square, ये है सर इसका क्षेत्रफल। ये जीडी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। और सर अगर भारत के सबसे मीठे पानी की झील की बात कर दे तो सर हमको जाना पड़ेगा बुलर झील, जम्मू कश्मीर जाना पड़ेगा। और अगर सर सबसे खारे पानी की झील की बात कर दे तो सर हमको फिर कहां जाना पड़ेगा? चिल्का जाना पड़ेगा, उड़ीसा जाना पड़ेगा। हो गया आंसर। अब यहीं से तुम लोग जोड़ते चलो कि एक प्रश्न में कितने प्रश्नों का आपको इंफॉर्मेशन दूंगा। हजार झीलों की भील, आ, हजार झीलों का देश किसे कहा जाता है सर? ये कहा जाता है फिनलैंड को। याद रखना फिनलैंड इस समय करंट अफेयर में एक बात याद रखना, प्रसन्नता सूचकांक में नंबर वन पे है, ठीक है ना। प्रसन्नता सूचकांक, प्रसन्नता सूचकांक में ये नंबर एक पे चल रहा है फिनलैंड। अगला क्वेश्चन आ जाओ, तो इसका ये ऑप्शन करेक्ट है। अगला, किस पंचवर्षीय, इस क्वेश्चन में मैं दो मिनट लूंगा। कई बार पूछता है पहली पंचवर्षीय योजना कब चली, दूसरी पंचवर्षीय योजना कब चली, किस पंचवर्षीय योजना में क्या गैप रहा, ऐसा पूछता है। इसका एक छोटा सा कोड है। आप कहेंगे सर क्या कोड है, आओ मैं बता देता हूं आज ये कोड। ये कोड ऐसा है तीन तीन, इसमें दो मिनट में समय लूंगा, तीन तीन दो एक दो दो। ई का लिख दिए सर, ई आपने क्या लिख दिया देखो, ये पूरा है और ये गैप वाला है। सर ये आप क्या समझाना चाह रहे हैं? मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि पंचवर्षीय योजना कैसे चली। जैसे बहुत ध्यान से समझना, जैसे कह रहा है पहले तीन पूरा योजना चली, तीन पूरी योजना, तो सर उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुआ था तो उन्नीस सौ छप्पन तक चला। फिर सर छप्पन से शुरू होकर के कहां तक चलेगा? इकसठ तक चलेगा। फिर इकसठ से शुरू होकर छाछठ तक। तो तीन योजना मैंने पूरी पूरी लिख ली, पांच पांच साल की, ये भी पांच साल चली, ये भी पांच साल चली, ये भी पांच साल चली। कहोगे हाँ, इसको जरा समझना। फिर तीन के बाद इस तीन पे आओगे, वो गैप वाले में है तीन, तो तीन साल का गैप दो, मतलब सर छाछठ से उनहत्तर, ये क्या हुआ? तीन साल का गैप, तीन साल गैप। यही ये कहा, हाँ सर कहा, प्रथम पंचवर्षीय, द्वितीय और तृतीय। फिर कह रहा है दो साल फुल योजना चलाओ, इस तीन के बाद इसी पे आओगे, दो साल फुल, तो मतलब सर उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ चौहत्तर और फिर सर उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ उन्यासी, ये सर हमने दो फुल योजना चलाई पांच पांच साल की। हाँ सर दो फुल योजना चला दी पांच पांच साल की है।
उसके बाद क्या कह रहा है, एक साल का गैप, दो के बाद किस पे जाओगे, एक पे, एक साल का गैप कह रहा है, एक साल का गैप मतलब लल्ला उन्यासी से अस्सी का क्या हो गया, गैप हो गया, उन्यासी से अस्सी का गैप हो गया। समझ रहे हो ना, मैं ये योजना समझा रहा हूं, भारत की सब रटवा दूंगा, ये ट्रिक है यहां पे। तो हमने सर एक साल का गैप वाले से गैप कर दिया, फिर यहां के बाद यहीं आओगे तो कह रहा है फिर दो ठो पूरा करो, तो अगर तुम 80 से उठाओगे तो 1980 से 85 एक ये पूरा करोगे, और फिर एक कहोगे 85 से 90, फिर तुमने दो पांच साल के पूरा कर दिए। हाँ सर, क्योंकि यहां पे लिखा था दो पूरा वाले में, और इसके बाद सर फिर यहां पे आएंगे तो कह रहा है दो साल का गैप कर दो, फिर गैप कर देंगे तो 85 से 90 हो गया था, मतलब 90 से 92 ये हो गया दो साल का गैप, दो साल गैप। और सर बानवे के बाद, समझना मेरी बात को, बानवे के बाद लगातार पांच पांच साल योजना चली, बानवे से सत्तानवे, सत्तानवे से 2002, 2002 से 2007, 2007 से 2012, 2012 से 2017, 2017 से 2023। तो जिस स्टूडेंट को यह कोड याद है तीन तीन दो एक दो दो, और इस वीडियो को दोबारा करके देखना, समझ जाओगे। पहले कह रहा है तीन साल पूरा, ये पूरा वाली लाइन है, तो इक्यावन से छप्पन, छप्पन से इकसठ, इकसठ से छाछठ, तीन पांच पांच साल की पूरा हो गई। सब लोग सहमत, सब लोग सहमत हो गए ना। उसके बाद कह रहा है फिर तीन साल का गैप, इसके बाद इसी पे आओगे, इसके बाद इस पे, तो सर छाछठ से उनहत्तर का गैप, फिर कह रहा है दो पूरा वाले में आओ, इसके बाद यहां आओगे सर उनहत्तर से चौहत्तर, चौहत्तर से उन्यासी, दो पांच पांच साल का पूरा, फिर कह रहा है एक साल का गैप, उन्यासी से अस्सी का गैप, फिर कह रहा है दो साल पूरा, अस्सी से पचासी, पचासी से नब्बे, दो पांच साल के पूरा, फिर कह रहा है दो साल का गैप, नब्बे से बानवे का गैप, और उसके बाद लगातार। अब तुमसे कभी भी किसी भी पेपर में योजना आयोग का क्वेश्चन आया पंचवर्षीय योजना का, तो सही कर दोगे कि नहीं, ईमानदारी से बता दो, सही हो जाएगा कि नहीं? हाँ, तो वो कर देना। अरे वो चौहत्तर से अठहत्तर उसको माना जाता है, उन्यासी तक वो खींच के चला गया था, फिर एक साल से उन्यासी अस्सी गैप मान लिया जाता है, ठीक है ना, उन्यासी अस्सी गैप माना जाता है। चलिए अब चलते हैं अगले पे। एक को लिख रहा है सब ऊपर से गया, बचवा ऐसे ही कंपटीशन भी निकल जाएगा, ऊपर से चला गया तो। जिनको समझना है वो समझ लिए, और जिनको तर्क लड़ना है वो तर्क लड़ते रहेंगे, जा घरे बैठा। अब अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने कम से कम दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है? सर समझिएगा, दो बार अगर नोबेल पुरस्कार की बा, बात कर लें तो दोनों बार अलग अलग फील्ड में मैडम क्यूरी ने प्राप्त किया है। मैडम क्यूरी का जो परिवार है, मैडम क्यूरी परिवार को लल्ला नोबेल परिवार कहा जाता है, नोबेल परिवार कहा जाता है। अब अगर मैं अपने रेगुलर स्टूडेंट से पूछूं कि 2023 में रसायन का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है, 2023 में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है, शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है और इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है, मुझे लगता है किसी को भी नाम याद रखना टफ होगा, लेकिन मैंने नोबेल पुरस्कार पे द टेन मिनट शो लिया है, वो देख लेना, आपको इसका शॉर्टकट समझ में आ जाएगा। देखो, रसायन का नोबेल पुरस्कार मिला है एमएलए को, एमएलए मौजी और एल और ए उनके पहले नाम के अक्षर हैं, विधायक को। फिजिक्स का मिला है यार फ्रैंक हुई को, यार फ्रैंक हुई, ये मैं कोड बता रहा हूं, जो तीन साइंटिस्ट हैं तीनों के नाम में, एक के नाम में यार है, एक के नाम में फ्रैंक है, एक के नाम में हुई है। साहित्य का मिला है जान फांसे को, अगर आपकी जान फंस जाएगी यदि आप साहित्य का शब्द इधर उधर कर दिए। शांति का मिला है नरगिस मोहम्मदी को, सर वो नर्स है और नर्स हर काम शांति से करती हैं। इकोनॉमिक्स का मिला है गोल्डी को, और गोल्ड, गोल्डी वर्ड में गोल्ड छिपा है, इकोनॉमिक्स बिना सोने के चलेगा ही नहीं। कुछ लोग को यह समझ में नहीं आया होगा, क्यों नहीं? क्योंकि वो सुबह आठ बजे का करंट अफेयर नहीं देखते, वो द टेन मिनट शो से वाकिफ नहीं है, इसलिए नहीं समझ में आया। जिनको जो जो मेरे स्टूडेंट हैं रेगुलर वालों को, अल्लाह जिसको नहीं समझ में आया द टेन मिनट शो यूट्यूब पे जाकर के बाई आशुतोष त्रिपाठी तुम नोबेल सर्च कर लेना, तुमको ये कोड समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, तो इसका बी ऑप्शन मैडम क्यूरी, इनके पति को, इनके दामाद को, इनके बिटिया को, सबको मिला है नोबेल परिवार। ये केबीसी में प्रश्न पूछा था कि किस परिवार को हम लोग नोबेल परिवार के नाम से जानते हैं, क्यूरी परिवार को हम लोग नोबेल परिवार के नाम से जानते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी के बाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? लल्ला हुआ यूं था, जब गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन चला कब था? 1930 में। फिर गांधी जी किधर निकल लिए थे? सर गए थे लंदन, उसके बाद आए तो इनको जेल में बंद कर दिया गया, तो कमान संभाला था फिर सरोजिनी नायडू जी ने, ठीक है ना। सविनय अवज्ञा, ये सर एक बहुत बड़े विचारक थे थोरो, थोरो का सिद्धांत है ये, ठीक है ना। सविनय अवज्ञा थोरो की किताब का नाम है, जिस किताब को गांधी जी ने पढ़ा था और उसी नाम पे इन्होंने इसका नाम सविनय अवज्ञा रखा है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत आपके 5 अप्रैल, हालांकि यहां पे 6 अप्रैल भी लिखा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, 1930 को हुई थी। कहां से हुई थी? दांडी से हुई थी। इसके ठीक पहले गांधी जी कौन सा आंदोलन चला रहे थे? नमक सत्याग्रह चला रहे थे या फिर नमक आंदोलन चला रहे थे, ठीक है ना। ये बात आप याद रखेंगे। सरोजनी नायडू, इनकी दो किताब ब्रोकन विंग्स और गोल्डन थ्रेशोल्ड सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछता है कि ब्रोकन विंग्स किसने लिखा है, गोल्डन थ्रेशोल्ड किसने लिखा है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन आप पे आते हैं।
ग्राम पंचायत कौन सा कर नहीं लगाता है, आपसे यह पूछ रहा है। सर ग्राम पंचायत होगा भारत में का गठन आर्टिकल 40 में दिया है, ठीक है ना। आर्टिकल 40 में गांधी जी के सपनों को साकार करने के लिए ग्राम पंचायत का गठन दिया हुआ है, डीपीएसपी में दिया हुआ है। उसके अलावा सर ग्राम पंचायत कितने मुद्दों पे टैक्स ले सकती है? पंचायती राज के अंतर्गत 29 ऐसे विषय हैं जिनके ऊपर ग्राम पंचायत टैक्स ले सकती है। जो शहर में लल्ला नगर निगम होते हैं वह कितने मुद्दे पे टैक्स ले सकते हैं? नगर निगम, याद रखना पंचायती राज जहां तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है, वहीं लल्ला चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर निगम से संबंधित है, ठीक है ना। मैं आपको एक टफ वाला बताता हूं। नगर निगम में महिला सीट का आरक्षण 243 टी में दिया है। आप बताइए ग्राम पंचायत में, ग्राम पंचायत में आरक्षण महिलाओं के लिए किस अनुच्छेद में दिया है? 243 डी में दिया है या किस में दिया है? लल्ला यहां लिख दे रहा हूं। सीटों का आरक्षण होता है ना, तो महिलाओं के लिए वन थर्ड सीट रिजर्व है ग्राम पंचायत में, किस आर्टिकल में लिखा है? और नगर निगम में वन थर्ड सीट रिजर्व है महिलाओं के लिए, किस आर्टिकल में लिखा है? नगर निगम के पास 18 मुद्दे होते हैं, विषय होते हैं जिनके ऊपर वो टैक्स ले सकता है। ग्राम पंचायत के पास 29 विषय होते हैं जिन पे ये टैक्स ले सकता है। ग्राम पंचायत के लिए 11वीं अनुसूची है, नगर निगम के लिए 12वीं अनुसूची है, ठीक है ना। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस पढ़ते चले जाओ, मजा आ जाएगा। अब बताओ ग्राम पंचायत कौन सा कर नहीं लेती है? सर ग्राम पंचायत एग्रीकल्चर के ऊपर कोई कर थोड़ी लगी, इस पे टैक्स लेने लगी तो बर्बाद हो गई। कृषि के ऊपर कर लगाने वाला, सिंचाई कर लगाने वाला पहला शासक कौन था? सर सिंचाई कर मोहम्मद बिन तुगलक ने भी लगाया था, अलाउद्दीन खिलजी ने भी लगाया था। दोआब एरिया में कर वृद्धि मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। दोआब एरिया में कर वृद्धि को 50% तक किसने पहुंचाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने पहुंचा दिया था। खासी भाषा किसमें सम्मिलित है? भाषा से संबंधित। अब देखो यहां से क्या क्या पूछ सकता है। पूछेगा जो भारत की भाषा है वो संविधान के किस भाग में आती है, पहले ये आंसर कर दो। किस अनुसूची में आती है भाषा, ये आंसर कर दो। ओरिजिनल संविधान में, क्वेश्चन को ध्यान से सुनो और आंसर करो। ओरिजिनल संविधान में कुल कितनी भाषा दी थी? ओरिजिनल संविधान में टोटल कितनी भाषा दी गई थी, ये आंसर करो। वर्तमान में हमारे संविधान में कितनी भाषा है, वर्तमान, वर्तमान में टोटल भाषा कितनी है, ये आंसर करो। चलो आंसर बताओ। सर देखिए खासी भाषा किसमें सम्मिलित है, ये क्वेश्चन तुम में से 90% को नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये जीडी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन और इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रो एशियाटिक उपकुल की मोनखमेर शाखा। सर ये भाग 17 में आता है, अनुसूची 8 में आता है, ओरिजिनली 14 भाषा दी हुई थी, वर्तमान में भाषा की संख्या है 22। और आपको बता दें एक आपके एक इक्कीसवां, इकहत्तरवां और बानबेवां, ये क्या बोल रहे हैं सर? इक्कीसवां, इकहत्तरवां और बानबेवां संविधान संशोधन, इसके द्वारा ये जो चौदह भाषा थी वो बाईस हुई हैं। इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कौन कौन जोड़ दी गई थी? सिंधी। इक्कीसवां संविधान संशोधन के द्वारा हमारे संविधान में सिंधी भाषा को जोड़ दिया गया। जब इकहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया तो मणिपुरी को जोड़ा गया, ठीक है ना, किसको जोड़ा गया? मणिपुरी को जोड़ दिया गया। और उसके अलावा नेपाली को जोड़ा गया। और एक आपके और भाषा हुआ करती थी जिसको कि जोड़ा गया आपके, वो मुझे अभी कोंकणी, ठीक है ना, एक और हुआ करती थी मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी। फिर बानबेवा संविधान संशोधन के अंतर्गत डोंगरी, संथाली, डोंगरी, मैथिली और बोडो, ये चार जोड़े गए। अब जरा देखो, ये पंद्रहवीं भाषा हो गई, मणिपुर सोलहवीं हो गई, नेपाली सत्रहवीं हो गई, कोंकणी आठ अठारहवीं हो गई, संथाली उन्नीसवीं, डोंगरी बीसवीं और आपके ये बोडो और एक मैंने और मुंह से क्या नाम लिया था, मैथिली बाईसवीं, बाईस भाषा हो गई। कौन कौन सा संविधान संशोधन इनसे रिलेटेड है, हो गया ओरिजिनल संविधान में। अभी चुनाव हुआ है, पांच राज्यों का चुनाव हुआ है। जैसे लल्ला एक क्वेश्चन ये पूछता है कि हमारे संविधान में ओरिजिनल भाषा कितनी थी, तो आंसर आपका क्या हुआ, चौदह। वर्तमान में कितनी भाषा है, तो आंसर हुआ आपके बाईस। उसी तरीके से सब लोग मिलकर के बताओ, सब लोग मिलकर बताना, हमारे ओरिजिनल संविधान में कितनी लोकसभा सीटों का वर्णन था ओरिजिनल। ये अभी हमको भी पता है कि मैक्सिमम पांच सौ बावन हो सकते हैं, वर्तमान में 545 है, लेकिन संविधान में टोटल कितनी का वर्णन था, तो लल्ला याद रखना 500 सीट ही थी लोकसभा में, ठीक है ना, ओरिजिनल संविधान में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? देखिए सर, यहां से क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। संसद की दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को आर्टिकल 108 के अंदर बुलाने वाले व्यक्ति कौन है? राष्ट्रपति। एक तो ये क्वेश्चन पूछता है। संयुक्त अधिवेशन को कौन, ये अनुच्छेद 108 है, ठीक है ना, आर्टिकल आर्टिकल 108 के अंतर्गत राष्ट्रपति बुलाते हैं। अध्यक्षता कौन करता है सर? लोकसभा का अध्यक्ष। एक क्वेश्चन ये अक्सर पूछता है, अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अच्छा सर, संयुक्त अधिवेशन में अगर वोटों की संख्या बराबर हो जाए तो जो वोट पड़ता है कास्टिंग वोट, जिसे आप कहते हैं निर्णायक मत, वो किस आर्टिकल में आता है? सौवें अनुच्छेद में आता है, ठीक है ना। जो लोकसभा अध्यक्ष होता है, मान लो दोनों सदन एक साथ बैठे, अब 100 लोग बैठे, बाय the way मान लो 50 वोट हुआ कि आलू 10 रुपया किलो, 50 वोट गया कि आलू 20 रुपया किलो, तो जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है ऐसे बराबरी के केस में, टाई के केस में जो वोट देता है उसे कास्टिंग वोट या निर्णायक मत कहा जाता है, जिसका जिक्र हमारे संविधान के आर्टिकल 100 में मिलता है, ठीक है ना। और ये हम लोग किस देश से लिए हैं, तो ये सर हम लोग ऑस्ट्रेलिया से लिए हैं। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से एक और बड़ी अच्छी चीज लिए हैं हम लोग, वो क्या है सर? समवर्ती सूची। यह भी खूब, इसको आप इंग्लिश में कॉन्करेंट, कॉन्करेंट लिस्ट बोलते हैं, समवर्ती सूची, ठीक है, इसको समवर्ती। सर कनाडा के संविधान से, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है लल्ला कि कनाडा के संविधान से क्या लिया गया है, कैसे लिया गया है। सर राज्यपाल की नियुक्ति, ये वाला जरूर याद रखना, जीडी में कई बार पूछा है, राज्यपाल की नियुक्ति, ठीक है ना, राज्यपाल की नियुक्ति ये कहां से पूछा है सर? तो ये भी आपके किससे पूछ दिया है, राज्यपाल की नियुक्ति। राज्यपाल की नियुक्ति सर पूछा है आपके यहां से, क्या बोलते हैं, कनाडा से। अच्छा सर, अमेरिका से अक्सर जो पूछता है वो तो तुम लोग रटे हुए हो, फंडामेंटल राइट, अमेरिका से फंडामेंटल राइट। और ब्रिटेन से, ब्रिटेन से सर सिंगल सिटीजनशिप, ठीक है ना, सिंगल सिटीजनशिप ये अक्सर पूछता रहता है। और ब्रिटेन से ही आपके ये जो कहा जाता है चुनाव में, जैसे आपका चुनाव हुआ, कौन जीतेगा, जो सबसे ज्यादा वोट पाएगा, तो चुनाव में मैक्सिमम वोट पाने वाला विजेता घोषित होगा। ये बात ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। कभी मन में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि ये किसने डिसाइड किया कि चुनाव में जो सबसे ज्यादा, आप कहोगे कॉमन सेंस है, हर चीज कॉमन सेंस नहीं, कहीं ना कहीं ठीक है कॉमन सेंस है, लेकिन ये विचार भी हमारे संविधान में किस देश के संविधान से लिया गया, तो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है कि जो व्यक्ति चुनाव में सबसे ज्यादा वोट पाएगा वो विजेता घोषित होगा। खैर क्वेश्चन का आंसर है ऑस्ट्रेलिया। संसद के दोनों के संयुक्त बैठक का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया से है। संसदीय प्रणाली भी ब्रिटेन से है लल्ला। अगला, भारत में उगाई जाने वाली अधिकतम कॉफी की किस्म कौन सी है? देखिए सर, भारत में दो कॉफी में क्या पाया जाता है पहले तो यह पूछता है। कॉफी में कैफीन पाया जाता है, जो लोग निकोटीन कहते हैं वो चाय में पाया जाता है। कॉफी की दो किस्म भारत में खूब होती है, एक होती है अरेबिका और एक होती है रोबस्टा। अरेबिका और रोबस्टा ये दो किस्म है जो भारत में खूब होती है। अगर हम विश्व के परिप्रेक्ष्य में देखें तो आपके ये ब्राजील, वियतनाम और कोलंबिया, ये तीन देश कॉफी के सबसे बड़े उत्पादक हैं। ब्राजील दूसरे नंबर पे इस समय करंट में चल रहा है वियतनाम, और तीसरे नंबर पे लल्ला चल रहा है करंट अफेयर में कोलंबिया। ये वो तीन देश हैं जो क्रम से विश्व के फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड नंबर के देश हैं। तो भारत में उगाई जाने वाली सबसे बेस्ट क्वालिटी की कॉफी होती है अरेबिका, दूसरे नंबर पे होती है रोबस्टा, जो आपको याद रखना चाहिए, ठीक है ना। और हमेशा याद रखना, कॉफी में कैफीन पाया जाता है, चाय में निकोटीन पाया जाता है। अगला पॉइंट, ठीक है ना।
अगला पॉइंट, तो इसका राइट आंसर क्या होगा भैया? सी। अगला, अ, किस योजना के अंतर्गत सरकार ने वह कृषि नीति बनाई जिसे हरित क्रांति को जन्म दिया? अब हरित क्रांति, हरित क्रांति सर आई थी आपके तृतीय पंचवर्षीय योजना में। एक्चुअली पहली वाली में कृषि को बढ़ावा दिया गया था, दूसरी वाली में सर आपके भारी उद्योग को बढ़ावा दिया गया था, हैवी इंडस्ट्रीज को बढ़ावा। जब थर्ड आई सर ना, तो उसमें इन दोनों को मिला दिया गया और इसी कृषि के अंतर्गत क्या कर दिया गया, हरित क्रांति ला दिया गया था। हरित क्रांति के जनक भारत में कौन है? एम एस स्वामीनाथन। चूंकि मैं बताऊं आपको, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछेगा। अभी कुछ दिन पहले ही, कुछ महीने पहले ही इनका निधन हुआ है, तो ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है क्योंकि इसका संबंध जियोग्राफी से भी है और इसका संबंध क्रांति से भी है। ठीक है, एम एस स्वामीनाथन। विश्व में हरित क्रांति का जनक कौन था अगर वो पूछे तो आपको बताना होगा नॉर्मन बोरलॉग थे। ठीक है ना, नॉर्मन बोरलॉग थे। अगर आपसे पूछे हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ किस राज्य को हुआ था तो आपका आंसर होना चाहिए पंजाब हुआ था। अगर आपसे पूछे हरित क्रांति में सर्वाधिक फायदा किस अन्न को हुआ था तब आपका आंसर होना चाहिए गेहूं। ठीक है ना, हरित क्रांति से ये चार पांच प्रश्न पूछता है। और अगर हम लोग कृषि के क्षेत्र के क्रांति की बात करने, नीली क्रांति मछली उत्पादन के लिए, पिंक रिवोल्यूशन झींगा मछली उत्पादन के लिए, गोल क्रांति आलू उत्पादन के लिए, लाल क्रांति टमाटर और मीट उत्पादन के लिए, रजत क्रांति अंडा उत्पादन के लिए। अच्छा, एक बात अच्छा याद आ गया, भारत में रजत क्रांति का जनक कौन है? रजत क्रांति का जनक किसको कहा जाता है? एक रिवोल्यूशन जो लाने वाली व्यक्ति है वो कौन है रजत क्रांति का जनक? भाई अगर लग रहा हो कि आशुतोष सर पूरी क्षमता के साथ पढ़ा रहे हैं, पूरी एनर्जी के साथ खूब डिटेल करवा रहे हैं, तो लाइक तो बनता है ना और शेयर तो बनता है यार। आपके एक लाइक और एक फ्री के शेयर के लिए मैं सिर्फ कहूंगा यार एनर्जी लगा रहा हूं तो आपसे कह पा रहा हूं, वरना इसे कहता भी नहीं। इंदिरा गांधी जी, ठीक है ना, इंदिरा गांधी जी ये थी भारत में रजत क्रांति की जनक। अगले पॉइंट पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम ताजे पानी की? सर हम लोग तो ये पहले क्वेश्चन में ही बात कर लिए थे, लेकिन ऑप्शन देखो, आधे लोग नाचेंगे कि वो वुलर झील तो दिख ही नहीं रहा है, क्वेश्चन है गलत आ गया, और कुछ और टिक मार के आएंगे। अब ऐसी स्थिति में लड़के लड़कियां क्या करेंगे? पहले तुम टिक लगा लो फिर हम बात करेंगे। ऐसी स्थिति में तुम लोग करते क्या हो? अब जब तुमको ऑप्शन नहीं दिख रहा है, बुलर नहीं है, जाहिर सी बात है कोई एक तो होगा। अब तुम करोगे जिसको तुम लोग खूब सुने रहते हो, हम्म, वही होगा वही होगा, झट से मार दोगे कोलेरू। जैसे कोलेरू मारोगे एक कोहनी लगेगा, माइनस एक बटा चार हो जाओगे। शिवाजी सागर झील, कई बार ऑप्शन के हिसाब से देखो डी डी मार रहे हैं ना सब। हाँ नानी बताई थी हमारी जाके तुमको ना कि बचवा जब न रहे तो कोलेरू सुने मार देना टिक।
ऐसे कोहनी झुका के दो मुक्का मारे ससुर लोग, बस बैठे रह जाओ जहां के तहां। बस इसका आंसर, इसमें अगर बुलर रहता तो वो अलग आंसर हो जाता, बुलर चिल्का खारे पानी की रहती तब आंसर होता। जब हैया नहीं है तो तुमको नहीं पता है तो माइनस मार्किंग क्यों कर रहे हो? नॉर्मलाइजेशन भी तो होगा। नहीं जबरदस्ती का टिक मारना है, मार लेना टिक, देख लेना उलट पलट न गए एग्जाम हॉल में तो बदल देंगे नाम अपना हम। अगला, भारतीय आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम कब पारित किया गया था जिसने प्रेस की स्वतंत्रता को को प्रतिबंधित कर दिया? सर ये पारित किया गया था 1904 में। पारित करने वाला था करजन, ठीक है ना, करजन। करजन के समय ये भारतीय आधिकारिकता गोपनीयता अधिनियम आया। करजन, करजन के समय भारत में रट लेना पुलिस आयोग बना था। करजन के समय भारत में आपके शिक्षा आयोग बना था, ठीक है ना, शिक्षा आयोग बना था। करजन के समय भारत में कृषि आयोग बना था। करजन के समय भारत में सूखा आयोग बना था। इतने कमीशन बने थे। करजन को भारत का सेकंड औरंगजेब कहा जाता है। करजन को भारत का औरंगजेब, सेकंड औरंगजेब कहा जाता है। कहने वाले कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे, ठीक है ना, गोपाल कृष्ण गोखले जी हुआ करते थे कहने वाले, ये बात भी याद रखना। करजन ने ही, इसी करजन के समय 1905 ईस्वी में भारत के पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी। कितना पढ़ोगे यार, जितना तुम चाहोगे जीएस में उतना हम तुमको बता सकते हैं। करजन का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है, 1899 में यह भारत आया था और 1905 तक यह भारत का वायसराय बनकर के रहा था, ठीक है ना। यह है करजन। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लल्ला करजन। ये कई बार पूछता है, जैसे पुलिस आयोग बना एंड्रू फ्रेजर के नेतृत्व में, वो टफ करेगा तो ऐसे पूछ देगा, बी ऑप्शन। अगला, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार का वर्णित किया है? जरा सा मुझे बता देना, संविधान के किस भाग में इसका वर्णन मिलता है, जरा बताना। फंडामेंटल राइट का वर्णन हमें संविधान के किस भाग में मिलता है? डीपीएसपी का वर्णन हमें संविधान के किस भाग में मिलता है, ठीक है ना। केंद्र सरकार का वर्णन, संघ का वर्णन किस भाग में मिलता है? राज्य सरकार का वर्णन किस भाग में मिलता है? चुनाव आयोग का वर्णन किस भाग में मिलता है? अब मैं बता रहा हूं, देखो होगा क्या, होगा क्या, लोग पहला वाले का कूद के आंसर करेंगे, सर भाग तीन में एक नंबर मिल गया, नोबेल मिल गया, ठीक है। डीपीएसपी सर भाग चार में, ठीक है। केंद्र सरकार भाग पांच में, राज्य सरकार का जिक्र संविधान के भाग छह में, चुनाव आयोग टाई टाई फीस ले हो गया, हाथ बांध लो, बैठ लो, ऐसे बैठ लो ना, ऐसे करके दो दोस्त होंगे तुम्हारे अगल बगल, एक आंखों होंगे या एक पागल है मास्टर ऐसे ही बोल रहा है, बोलो बोलो, हाँ इससे ज्यादा ऐसा क्वेश्चन आएगा, डिस्कस करो, ऐसे उसको मारो, अबे देखा मास्टरवा का काका बोल रहा है।
कर लो बात, लेकिन देख लेना यही एनर्जी यही ऊर्जा अगर लग करके ढाई महीना पढ़ लोगे तो सिलेक्शन भी दिलवाऊंगा, ये मेरा वादा है तुमसे। हाँ, चुनाव आयोग सर भाग पंद्रह कर दीजिए, ये क्या है समय किस प्रकार का वर्णित करता है सर? एक राज्यों का संघ होगा। इसी चीज का जिक्र हमें सर संविधान के भाग एक में मिलता है, आर्टिकल एक से लेके चार तक मिलता है, ठीक है ना, भाग एक में आर्टिकल एक से लेके चार तक में मिलता है। अगले क्वेश्चन पे आएंगे। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक, ठीक है सर, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित माना जाएगा यदि उच्च सदन पर किस समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके। देखिए सर, लोकसभा, अच्छा बताओ धन विधेयक सबसे पहले किस सदन में लाया जाता है? धन विधेयक याद रखना, धन विधेयक सबसे पहले लाया जाता है लोकसभा में। अगर लोकसभा, और किसकी अनुमति से लाया जाता है तो याद रखना राष्ट्रपति की अनुमति से लाया जाता है। एक यहां बड़े मार्के की बात है, मुद्दे की बात है, चूंकि ये राष्ट्रपति के अनुमति से लाया जाता है इसलिए जब एक बार राष्ट्रपति अनुमति दे देता है कि धन विधेयक को ले जाओ तो फिर इसके ऊपर निर्णय लेने का इसका सारा अधिकार समाप्त हो जाता है। फिर धन विधेयक के ऊपर अगर कोई निर्णय ले सकता है तो वो लोकसभा का स्पीकर, ठीक है ना, लोकसभा का लल्ला जो स्पीकर है वो सिर्फ निर्णय ले सकता है। चौदह दिन के अंदर, चौदह दिन के अंदर बताना पड़ेगा कि भैया राज्यसभा का इस पर रुख क्या है, ठीक है ना, राज्यसभा का रुख क्या है। अगला क्वेश्चन आते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना किससे की जाती है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, मैं आपको बताऊं, भारत का गैरीबाल्डी तात्या टोपे को कहा जाता है, ठीक है ना, यह भी बात याद रखना, भारत का गैरीबाल्डी तात्या टोपे को कहा जाता है। भारत का बिस्मार्क सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। इनको लौह पुरुष भी कहा जाता है, ठीक है ना, लौह पुरुष भी कहा जाता है। इनको सरदार की उपाधि बारदोली की महिलाओं के द्वारा दिया गया था, गांधी जी ने दिया बारदोली महिलाओं द्वारा, ठीक है ना, सरदार की उपाधि बारदोली महिलाओं द्वारा दिया जाता है। भारतीय एकीकरण का इनको जनक कहा जाता है। भारतीय सिविल सर्विसेज का, ऐसे सिविल सर्विसेज का जनक पूछे तो कार्नवालिस, लेकिन भारतीय सिविल सर्विसेज का जनक पूछे तो सरदार पटेल जी को कहा जाता है। बिस्मार्क, ये जो बिस्मार्क व्यक्ति है ना मेरे भाई, ये जर्मनी का एकीकरण, अगर कभी आपसे पेपर में पूछ दे कि जर्मनी का एकीकरण किसने किया था, तो यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, एकीकरण, जर्मनी का एकीकरण करने वाला कौन था, तो बिस्मार्क था, ठीक है ना। Statue of unity, statue of unity ये किससे रिलेटेड है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड है। सर ये कहां पड़ती है, गुजरात में। स्टैचू ऑफ यूनिटी का वास्तुकार कौन था ये बताइए। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो सरदार पटेल जी की है उसका वास्तुकार कौन था, हमेशा याद रखना राम वी सुतार, ठीक है ना, राम वी सुतार जी इसके वास्तुकार हुआ करते थे।
हो गया तो चलिए ये आंसर। अच्छा, भारत का गैरीबाल्डी तात्या टोपे को कहा जाता है। भारत का मैकियालवी किसे कहा जाता है? भारत का मैकियालवी चाणक्य को कहा जाता है। अगर कभी आपसे पूछ दे भारत का मैकियालवी, ठीक है ना, भारत का मैकियालवी किसे कहा जाता है, याद रखना चाणक्य को कहा जाता है। भारत का शेक्सपियर कालिदास को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, सूर्य के रहस्यों को जानने हेतु आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान भारत के श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सफलतापूर्वक कब लॉन्च किया गया था? आंसर करके बताइएगा, सफलतापूर्वक। अच्छा बता दो, ये सूर्य है, ये आपका पृथ्वी है, एल वन जो है यहां पे जाके लोकेट हो गया, ठीक है ना। ये मैंने द टेन मिनट शो में बताया था। इस पॉइंट को कौन सा पॉइंट का नाम दिया गया है, ये कौन सा पॉइंट है आपको बताना है। जो आदित्य एल वन है, आदित्य सूर्य का पर्यायवाची होता है लल्ला, वो क्या पॉइंट है। उसके अलावा जहां पे चंद्रयान टू उतरा था उस पॉइंट को मोदी जी ने क्या नाम दिया, जहां पे चंद्रयान थ्री उतरा था उस पॉइंट को मोदी जी ने क्या नाम दिया, और कितने तारीख को नेशनल स्पेस डे, ठीक है ना, नेशनल स्पेस डे की घोषणा की गई। सारे बताओ, सारे सारे आंसर बताओ। सर पहले आदित्य एल वन हम लोग उस दिन शो भी लिए थे, दो सितंबर दो हज़ार तेईस को लॉन्च किया गया। जैसे कि चंद्रमा से रिलेटेड जो वैश्विक समझौता है उसको हम किस नाम से जानते हैं? आर्मेटिस। यहां पे मैं आर्मेटिस लिख रहा हूं, जो मेरे नए दोस्त हैं याद रखना, चूंकि चंद्रयान खूब चर्चा में है तो आपसे पूछ सकता है आर्मेटिस क्या है। आर्मेटिस एक अमेरिका के द्वारा प्रस्तावित योजना है जो चंद्रमा के ऊपर अध्ययन करने वाले हर देश को साइन करना होता है, ठीक है सर। एक पॉइंट, अच्छा इसका नाम क्या था सर? इसका नाम था लैग्रेंज पॉइंट, ठीक है ना, इसका नाम था लैग्रेंज पॉइंट, या फिर सर इसका नाम था हेलो पॉइंट, लैग्रेंज पॉइंट या फिर हेलो पॉइंट, ये भी याद रखिएगा। मेरे क्लास में आओगे ना तो history, polity, static GK, current affair सब मिलेगा। और जिस तरीके से चंद्रमा के लिए आर्मेटिस मिशन चला था, उसी तरीके से ये जो अमेरिका है, अमेरिका ने एक मिशन चलाया था कि भैया ये सूर्य के लिए चलेगा, उसको हम लोग लिविंग विद अ स्टार कहते हैं। अमेरिका के उस मिशन का नाम क्या है? Living with a star. अगर पेपर में कभी पूछे कि नासा द्वारा प्रायोजित living with a star project किससे संबंधित है, सूर्य और पृथ्वी के अध्ययन से संबंधित है living with a star project, जो कि उससे। सर इसका आंसर क्या होगा? एक का नाम होगा तिरंगा पॉइंट और एक का नाम होगा शिव शक्ति पॉइंट, वो आपको याद है, ठीक है ना। तिरंगा पॉइंट और एक को लिख रहा शंकर पॉइंट, हाँ पार्वती पॉइंट ना लिखबा बचवा, इतना नालायक टाइप के कैसे हो गए बे। एक को लिख रहा शिव, कह रहा है कि क्या नाम लिखा था वो तो भूल भी गया, गजब। हाँ तेईस, तेईस अगस्त है स्पेस डे, ठीक है ना। चलेगा अगले पॉइंट पे आएंगे।
किसी वस्तु का पूंजी तथा उत्पादन का अनुपात किसका माप है? सर वो माप होता है उत्पादन की प्रति इकाई में निविष्ट पूंजी। वो पता है तुमको इकोनॉमिक्स में मन लगता नहीं है तो हम भी बहुत ज्यादा जोर नहीं देंगे, अगले पे आ जाओ। मौलिक, लेकिन ये तुमको पढ़ना है, मेरे कह देने से वो छोड़ नहीं दोगे। मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रीट जारी किया जाता है। सर इस पे हम लोग बहुत बात किए हैं। आर्टिकल 226 के अंतर्गत रीट जारी करता है हाई कोर्ट, आर्टिकल 32 के अंतर्गत रीट जारी करता है सुप्रीम कोर्ट। रीट सर पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है ना, पांच प्रकार के होते हैं रीट, पांच प्रकार के होते हैं सर। और मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए रीट कौन जारी करता है? तो सर उच्चतम न्यायालय जारी करता है। रीट के संदर्भ में ज्यादा पावर हाई कोर्ट के पास होता है, ये हम लोग कल पढ़ चुके हैं, इसलिए इस क्वेश्चन पे आज ज्यादा बात नहीं करेंगे। उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, अब देखो पिक्चर के बड़े ज्ञाता हो ना, हाई लो। एक तरफ लिख दे रहा हूं राष्ट्रीय, एक तरफ लिख दे रहा हूं फिल्म फेयर। अब आप हमको बताएंगे, देखिए ये उनहत्तरवां राष्ट्रीय था और ये अड़सठवां फिल्म फेयर। बताओ बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस, बेस्ट मूवी, ये आपको बताना है, ठीक है ना। अब चलो सब लोग आंसर करो ताकि दोनों दोहरा जाए, ये दोनों पेपर में पूछता है आपके। सर देखिए पहले तो क्वेश्चन का आंसर हो जाए, अल्लू अर्जुन झुकेगा नहीं साला, ले गए अवार्ड। तो सर अगर राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड मिला है अल्लू अर्जुन को, तो सर फिल्म फेयर में मिला है राजकुमार राव को, ठीक है। सर इधर मिला है आलिया भट्ट को, फिल्म अवार्ड मिला है आलिया भट्ट को, इधर भी मिला है आलिया भट्ट को, लेकिन सर यहां पे इनके साथ कृति सेनन ने साझा किया है, कृति सेनन ने। राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड का बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है रॉकेटरी को, रॉकेटरी मूवी को दिया गया है। जबकि इसमें बेस्ट हिंदी फिल्म, मेरे वर्ड को ध्यान देना, बेस्ट हिंदी फिल्म दिया गया है गंगूबाई कठियावाड़ी, वो आलिया भट्ट की पिक्चर है ना, गंगूबाई कठियावाड़ी, ऐसा है। हाँ इसमें ये बेस्ट फिल्म है, लेकिन अगर पूछ दे बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसको मिला है, हिंदी फिल्म, तो बेस्ट हिंदी फिल्म का राष्ट्रीय अवार्ड इसी को मिला है, गंगूबाई कठियावाड़ी को ही, ठीक है ना, गंगूबाई कठियावाड़ी को ही मिला है, ये बात याद रखिएगा, गंगूबाई कठियावाड़ी, ठीक है। ये पॉइंट याद रहेगा सभी को। लल्ला देखो मैंने कंपैरिजन करके इसलिए लिखा कि आप कभी भूलो ही ना। 2023 का अल्लू अर्जुन, ये आर रा, राजकुमार राव, आलिया भट्ट कृति सैनन राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड, लेकिन आलिया भट्ट गंगूबाई कठियावाड़ी के लिए अड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड। रॉकेटरी पूरे भारत की सबसे अच्छी मूवी फिल्म फेयर में, तो फिल्म फेयर राष्ट्रीय फिल्म में, फिल्म फेयर में गंगूबाई कठियावाड़ी। लेकिन अगर आपसे पूछ दे कि राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड हिंदी भाषा के लिए किसे दिया गया है, तो गंगूबाई कठियावाड़ी को दिया गया है। ये डिफरेंस समझ करके पढ़ना होगा आपको, ये डिफरेंस आपको समझ करके। अब वो बाकी और भी है, ठीक है। अगला, गांधी इन चंपारण पुस्तक के लेखक कौन है? सर ये जो चंपारण आंदोलन है इसको स्टार्ट किसने किया था ये बताइए, किस वर्ष में हुआ था ये बताइए। यहीं पे गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग किया था, ये भी याद रखना। लेकिन भारत में सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग गांधी जी ने किया था साउथ अफ्रीका में, भारत के बाहर 1907 ईस्वी में। लेकिन उन्होंने भारत में कहां किया था? तो बिहार के चंपारण में। कब किया था? तो 1917 में। वर्ष में हुआ था 1917। स्टार्ट किया था चंपारण आंदोलन राजकुमार शुक्ला ने, ठीक है ना। और उसके ऊपर जो किताब लिखे हैं उनका नाम है डॉक्टर सॉरी दीनानाथ गोपाल तेंदुलकर जी, ठीक है ना, दीनानाथ तेंदुलकर जी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित देशों में से किस देश में तकला मकान, इसको हम अक्सर टकला मकान पढ़ते हैं कि ससुरा टकला मकान है। निम्नलिखित देशों में से किस देश में टकला मकान मरुस्थल स्थित है? सर देखिए, अगर आप टकला इस तरीके का कई ठो पूछता है। गोबी कहां स्थित है? गोबी मरुस्थल। कालाहारी मरुस्थल कहां स्थित है? कालाहारी। उसके अलावा बोत्सवाना, बोत्सवाना कहां स्थित है? देखो तुम्हारे जीडी के पेपर के जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना सब लिख दूंगा। पेटागोनिया, पेटागोनिया कहां पे स्थित है, एक ये पूछता है। और एक ग्रेट विक्टोरिया कहां पे स्थित है, एक ये पूछता है। तुम्हारे जीडी के जितने पूछे हैं सब स्क्रीन पे हैं। मेरी आवाज कई बार लगती है कि ये मास्टर इतना तेज क्यों पढ़ा रहा है, क्यों? क्योंकि मैंने पिछले पांच साल के जीडी का जो ये क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछा है वो आपकी स्क्रीन पे रख दिया, इसलिए तेज पढ़ाता हूं, ठीक है ना। सर पेटागोनिया, ये तो सर आपके पेन का कलर बदल दें, ये सर अर्जेंटीना में पड़ता है। आप अपना आंसर मैच कराइए। ग्रेट विक्टोरिया सर ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। Botswana, Botswana Namibia, South Africa और बोत्सवाना तीनों में पड़ता है, ठीक है ना। बोत्सवाना में फैला हुआ है, नामीबिया में फैला हुआ है, साउथ अफ्रीका में फैला हुआ है, ठीक है। कालाहारी, कालाहारी मरुस्थल सब रटे हुए, अरे यार कि कालाहारी का मैंने बता दिया। बोत्सवाना तो बोत्सवाना में ही है, कालाहारी इन तीन जगह फैला है, बोत्सवाना, साउथ अफ्रीका और नामीबिया। गोबी, गोबी मरुस्थल कहां पे फैला हुआ है सर? तो चीन और मंगोलिया के बीच में यह खूब फैला है, चीन और मंगोलिया, ठीक है ना। एक करेक्शन कर रहा हूं, ध्यान दे देना कि कालाहारी बोत्सवाना, नामीबिया और साउथ अफ्रीका में, बोत्सवाना तो बोत्सवाना में ही है, ठीक है ना। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा टकला? अरे टकला आजकल घूम रहा है चाइना में, ठीक है, टकला आजकल घूम रहा है चाइना में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मानचित्र बनाने के विज्ञान को क्या कहते हैं? पिछले चार पांच कोविड के समय से लेके अब तक के जो तीन से चार जीडी के पेपर हुए, करीब करीब तीन चार जीडी के पेपर हो चुके हैं, उनमें ये स्टडी से रिलेटेड पांच ठो पूछा है। देखो, एक तो पूछा है एनियो, एनिमोलॉजी, यह किसका अध्ययन है? देखो एक ये पूछा है, मैं पहले चारों लिख दे रहा हूं, तुम पिछले चार साल का पेपर का देख लो। एक लल्ला आपसे पूछा है anthology, A N T H O L O G Y, anthology, ये किसका अध्ययन है? एक पूछा है apiology, A P I O L O G Y, apiology किसका अध्ययन है?
एक लल्ला पूछा है hippology, H I double P O L O G Y, यह किसका अध्ययन है? ये पिछले चार साल के आपके जीडी के पेपर के क्वेश्चन हैं। सर मानचित्र बनाने के अध्ययन को हम लोग कार्टोग्राफी कहते हैं, एक नंबर की बात हो गई सर। आइए बाकी का भी तो आंसर कर लिया जाए। सर एनिमोलॉजी, हवा का अध्ययन, जो हवा की आ, हवा का अध्ययन होता है। सर एंथोलॉजी, फूलों का अध्ययन कर लेंगे सर। एपियोलॉजी सर मक्खी का अध्ययन होता है इसके अंतर्गत, ठीक है ना, मक्खी का अध्ययन। हिप्पोलॉजी सर घोड़ा का अध्ययन किया जाता है इसके अंतर्गत, ठीक है ना, घोड़े का अध्ययन किया जाता है इसके अंतर्गत। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, मुद्रा स्फीति के अंतर्गत आता है, कुछ नहीं इस क्वेश्चन में नहीं समझ में आता, मन नहीं लगता, न लगे भाड़ में जाए, हम लोग जान देंगे क्या, हम लोग से यहां मतलब आपसे कितना पढ़ोगे लल्ला, कुछ क्वेश्चन डायरेक्ट रख दिया, रट लो। मुद्रा स्फीति क्या है, मुद्रा का मूल्य घट जाता है, बस यह है मुद्रा स्फीति। आज के बाद एक एक बच्चे को याद होना चाहिए कि मुद्रा स्फीति क्या है, मुद्रा का मूल्य घट जाता है, वही है मुद्रा स्फीति। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। अगला क्वेश्चन, 10 सितंबर 2023 को इंडोनेशिया बैडमिंटन मास्टर्स का खिताब किसने जीता? एक है तो लड़का है जो आजकल कमाल ढाया हुआ है, कुछ आप कुछ हम कुछ ये, वो है सर आपका, ये क्या ऑप्शन कह रहे हैं, किरण जॉर्ज जी। हाँ, आधे टिक मारेंगे चिराग शेट्टी और लक्ष्य सेन पे, कहा है मौसा है हमारे, नहीं गलत कर रहे हो, ठीक है ना, इनका नाम ज्यादा सुने उसका यह मतलब नहीं है कि यही विजेता होंगे आपके किरण शेट्टी। अच्छा, अब मेरे पास 10-15 मिनट बचे, क्या मैं 15 मिनट में 25 क्वेश्चन धड़ाधड़ धड़ाधड़ उड़ा लूं कि भाई अब 25 क्वेश्चन लगभग हम लोग डिटेल पढ़े ना, मानते हो ना, पिछले 40-45 मिनट से पूरी एनर्जी के साथ आपके साथ लगा हुआ हूं, हैं? इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना। तो अब आ जाओ 25 क्वेश्चन उड़ा दिया जाए एकदम बेहतरीन ढंग से। भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार की बिजली का उत्पादन सर्वाधिक होता है? सब लोग रेडी हो? 5 मिनट 25 क्वेश्चन रेडी हो यहां से? सब लोग एक बार लिख दो 5 5 5 5 कि सर 5 मिनट अगला 25 क्वेश्चन। अभी तक 45 मिनट में 25 क्वेश्चन हुआ, अब एक बार रैपिड फायर हो जाए, एक बार लाइक करके हमको सूचित करो कि सर आइए 25 क्वेश्चन का धुआंधार खेल हो जाए। चलो पहला क्वेश्चन, अब यहां से लाइव टेस्ट तेजी देखी जाएगी, डिटेलिंग हो गई तेजी। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ला, किसी राज्य में मुख्य सचिव को उस राज्य के राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है, राज्य में मुख्य सचिव का नियत कार्यकाल होता है। सर आपकी जानकारी के लिए बता दें डी ऑप्शन, यह कोई नियत कार्यकाल नहीं होता है, लेकिन मुख्य सचिव को राज्य का राज्यपाल ही नियुक्त करता है, यह याद रखना। अगला, विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है बताइए? विश्व विज्ञान दिवस सर, विश्व विज्ञान दिवस 10 नवंबर को मनाया जाता है। कुशल स्थानीय स्वायत्त शासन के लिए विख्यात दक्षिण भारत का राजवंश था, लोकल गवर्नेंस उसकी बड़ी स्ट्रांग थी सर, चोल वंश की। नौसेना भी इसकी बड़ी स्ट्रांग थी। मक्का में सफेद कली किस तत्व की कमी से होता है? देखो इतना आसान नहीं है जीडी का पेपर जितना तुम समझ के बैठे हो, नहीं तो सबका सिलेक्शन हो जाए। सर इसका राइट आंसर है बी, जिंक। अगला, निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है?
स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है, डी ऑप्शन लोक व्यवस्था का अनुसरण। काली मिट्टी भारत के किस प्रदेश में मिलती है? थोड़ा सा तेजी से करिएगा। काली मिट्टी भारत के उपयुक्त सभी प्रदेशों में, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात। पहला परमाणु बम आज करंट अफेयर में बड़ा चर्चा में है। दूसरा परमाणु बम आज के डेट में बीबीसी पे दिया हुआ है कि आज फटा है समुद्र में ले जाके। पहला परमाणु बम गिराया गया था सर 6 अगस्त हिरोशिमा 1946। भारत गणतंत्र कब बना? सर गणतंत्र तो हम बने थे 26 जनवरी 1950 को। भारत छोड़ो आंदोलन का वर्ष है सर, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था, इसको अगस्त क्रांति भी कहते हैं। मेगस्थनीज भारत आया था सर, मेगस्थनीज भारत आया था चंद्रगुप्त मौर्य के समय। अगला, कालीबंगा स्थित है सर, कालीबंगा ये आपके स्थित है राजस्थान में, ठीक है ना। कालीबंगा कहां स्थित है? राजस्थान में। भूकंप के सबसे पुराने साक्ष्य यहीं से मिले हैं। अगला क्वेश्चन, दक्षिण भारत की सबसे प्राचीन एवं समृद्ध भाषा? सर दक्षिण भारत की सबसे समृद्ध भाषा तमिल को माना जाता है। कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन है? सर काली मिट्टी, तभी तो इसको काली कपास की मिट्टी कहते हैं। अगला क्वेश्चन, यहां पे रैपिड फायर चल रहा है थोड़ी देर के लिए। बृहद संहिता का रचयिता कौन था? बृहद संहिता, बृहद संहिता के रचयिता है वारामिहिर। लक्षद्वीप कहां स्थित है? थोड़े आसान से क्वेश्चन है, खेल लीजिए। लक्षद्वीप कहां स्थित है सर? अरब सागर में स्थित है। अगला, हाल ही में भारतीय नौसेना में स्वदेशी रूप से विकसित दो ड्राइविंग सपोर्ट बेसल निस्तार और निपुण कहां लॉन्च किया गया? मैं एक आपसे रिक्वेस्ट करूं, अगर आपको लगता है कि यार ये टीचर ना एनर्जी लगा के हमें पढ़ाता है, कल सुबह से 8 एम की करंट अफेयर मत छोड़ना लल्ला। जब तक जीडी ना हो जाए ना, जब तक जीडी ना हो जाए, आपको ये अगला मेरा एक सेशन है जो ग्रेजुएट स्टूडेंट होंगे बस वो देखेंगे दो मिनट के बाद, देख लीजिए सर। भारत के किस पड़ोसी देश ने 4 फरवरी 2023 को अपने 75वीं वर्षगांठ मनाई है? सी ऑप्शन श्रीलंका ने। पेरियार बांध पेरियार नदी पर स्थित है, इस बांध की सुरक्षा को लेकर किन दो राज्यों में विवाद है? ये फिक्स क्वेश्चन है। पेरियार कहां पे है सर? तो इसका राइट आंसर आपके बनेगा बी, केरल, तमिलनाडु। छह ठो और कर लो, फिर उसके बाद आज का खेल खत्म। नगर निगम की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? अरे सर नगर निगम है तो महापौर करेगा, चाची थोड़ी करेंगी हमारी। जुलाई 2023 में ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली, ऐसे क्वेश्चन अगर आपसे नहीं हो पा रहे हैं तो एक कारण है कि आप सुबह आठ बजे की रोज की करंट अफेयर नहीं पढ़ रहे हो। विश्वास मान लो, तुम्हारे लिए कल से एक नया रिवीजन राउंड ला दूंगा, लेकिन यार पढ़ो करंट अफेयर। अगर दो महीने लग करके पढ़ लिए तो जो फरवरी में जीडी का एग्जाम होगा फोड़ के रख दोगे तुम लोग। ग्रीडा नामक लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? बी ऑप्शन मध्य प्रदेश से। पेले जिनका निधन हाल ही में हो गया वह किस देश के महानतम फुटबॉल खिलाड़ी हैं? पेले जो है मेरे भैया ब्राजील में है। सर इसको सेट करिएगा।
बथुकम्मा उत्सव निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? बथुकम्मा उत्सव संबंधित है तेलंगाना से। अगला, हाल ही में मई 2023 में इसरो ने स्नातक और स्नातकोत्तर छात्रों को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संबंधित प्रारंभिक परीक्षण प्रशिक्षण कौन सा कार्यक्रम शुरू किया था? सर उसका राइट आंसर आपके ऑप्शन स्टार्ट, ठीक है ना, स्टार्ट। बस इससे ज्यादा मेरे पास शब्द नहीं है। जो लोग ग्रेजुएट हैं 15 दिसंबर तक इसका फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। इसके ऊपर एक सेशन लेने जा रहा हूं कि जो मेरे नए दोस्त हैं वो आईबीएसईआईओ की तैयारी एक बार में कैसे कर सकते हैं। ये लास्ट डेट है आईबीएसईआईओ के फॉर्म को भरने का। जो भी मेरा ग्रेजुएट स्टूडेंट है वो इस फॉर्म को भर सकता है। मैं इसी के ऊपर नए छात्र कैसे कहां से कितना पढ़ें ये मत करना आप, ठीक है ना। तो ठीक है, तो ये आपको करना पड़ेगा ग्रेजुएट। तो अगर आप ग्रेजुएट हैं और वास्तव में फरवरी में एक अस्सी हजार रुपए मिनिमम, डेढ़ लाख रुपए मैक्सिमम की सरकारी, केंद्र सरकार की नौकरी चाह रहे हैं, तो एक बार मेरी बात सुन लीजिए, ये आपके आईबी का एक सेशन लगा है, ठीक है ना। और हां, मैं रोज रोज नहीं कह सकता कि जीडी के लिए बैच आया है, जीडी के लिए बुक आया है। कुछ तो तुम्हारी खुद की सोच होगी कि यहां पे रोज चीखना पड़ेगा, बेटा ये बैच ले लो, ये बुक ले लो, बेटा पढ़ लो। अरे नहीं पढ़ोगे, नहीं पढ़ोगे, अब उससे ज्यादा हम क्या बोल सकते हैं यार। टू बी वेरी फ्रैंक, ईमानदारी की बात है। मेरा काम है एज अ बड़ा भाई, एज अ शिक्षक आपको फ्री में एजुकेशन देना, जो मैं दूंगा। प्रतिबद्ध हूं शाम 7 से 8 और सुबह 8 से 9 देने के लिए। और आपको लगता है कि सर यहां तो पढ़ेंगे ही, पेड बैच भी ज्वाइन करके अच्छे से पढ़ेंगे, तो मेरा कूपन कोड है Y one eight two. GD का महापैक लेना हो या जीडी का batch Y one eight two, GD का बुक या टेस्ट सीरीज लेना हो तो Y one eight two S coupon code. बाकी यार मेरे अंदर इतना नहीं है कि मैं खट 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 मार चार चीजें आपको समझाऊं, ये करूं करूं, नहीं हो पाएगा लल्ला। तुम्हें अपनी समझदारी, अपनी जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी। बात कड़वी है लेकिन सच यही है। हां, जैसे मुझे लगता है कि आईबी में तुमको समझाना पड़ेगा, वो ग्रेजुएट लोगों के लिए उसके महत्व को बताना पड़ेगा, तो मैं जा रहा हूं 10 मिनट के लिए बताने, आइएगा, ठीक है ना। तुरंत वो सेशन लगा, लेकिन सिर्फ ग्रेजुएट लड़के और लड़कियां नहीं, लड़कियां कहेंगे हम नहीं आएंगे, कहा अरे तुम्हारे लिए हम चाय बना के रख रहे हैं लल्ला, आओ, बाय बाय, टाटा।